Welcome students, स्वागत है आपका Android के Complete Developer Course में तो आपके Developer बनने की पहली CD है Downloading and Setup तो हमें सबसे पहले इंस्टोल करना है JDK Windows के लिए Google पे जाकर सर्च करना है Java JDK तो जो पहला suggestion हमें Google देता है, वो देता है Java SC Download का इस site पे क्लिक करें इसमें site पे थोड़ा सा नीचे अगर हम जाएंगे तो JDK का option हमें show हो रहा होगा JDK पे क्लिक करना है, लेकिन इंस्टोल करने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखे हमें system की property में check करना पड़ेगा कि actually हमारे system का version कौन सा है जैसे कि आप देख रहे हैं मेरा 64 bit है तो मैं site से 64 bit का software install करूँगा, मैंने already ही इसको download कर लिया है तो आपको download करना पड़ेगा, मैंने desktop पे इसको download करके save कर लिया है बड़ा ही simple process है इसको install करने का simple double click करना है और कुछ भी इसमें tension ना लेते हुए सिर्फ हमें next पे click करना है already required option space पे आपको tick मिलेगा मैंने इस वीडियो को छोटा करने के लिए बीच बीच में cut किया है आपके system पे इसको install होने के लिए ज़्यादा time लगा सकता है यह depend करेगा आपकी RAM पे मेरे system की 8GB RAM है 2GB RAM और 4GB RAM के साबसे आपकी speed कम ज़्यादा हो सकती है याद रखे इसको install करना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए extra इसको explain करने के लिए चैनल पे मैं JDK से related या और software से related videos upload करता रहूंगा simple system पे जाए cmd पे जाए सर्च करें java slash version यह हमारा java software install हो चुका है next step है हमारा install करना हमें android studio same procedure है follow करना है google पे जाना है android studio सर्च करना है पहला ही option जो google suggest करें उस पे click करना है अगर आप जैसे ही click करेंगे सामने show होगा downloading option android studio आप हो सकता है आप जब इस video को देख रहे हैं वर्जन में change हो चुका हो currently यह video 2.2.2 पर based है इसको भी मैं install कर चुका हूँ तो इस video को यहीं पर खतम करते हैं नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इसको android studio को configure करना बहुत important video है please देखते रहें इस channel को thanks for watching